Hello my friends, welcome to our channel mechanical jobs. दोस्तों आज एक और शानदार वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड। बहुत ही बढ़िया वैकेंसी आई है जो कि फ्रेशर्स के लिए है, इंजीनियर की वैकेंसी दुनिया की 500 फॉर्च्यून में, जिसका नाम आता है कंपनी का Z F India private limited. So दोस्तों एक German MNC है ये, और यहाँ पर जो वैकेंसी रहेगी इंडिया के लिए वैकेंसी रहेगी। सो तो दोस्तों पूरा डिटेल में आपको बताएंगे, पूरा वीडियो को पूरा देख लेना। सो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जो प्रेस कर लें। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट कर लेते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, जैसे ही आप फ्रेंड लिंक को क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज आ जाएगा। सो दोस्तों जैसे ही आपके सामने पेज आ जाएगा तो यहाँ पर आपने लेफ्ट हैंड साइड पे लिखा अप्लाई now vacancies पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप वैकेंसीज पे क्लिक करेंगे इनका करियर्स का पेज खुल जाएगा। ठीक है, जैसे कि ये ओपन हो रहा है, मैं आपको यहाँ पर पूरा सर्च करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो है सिटी और स्टेट लिखा है, तो यहाँ पर आपने क्या लिख देना है, इंडिया लिख देना है। ठीक है, जैसा कि मैंने लिखा था पहले, तो आपने इंडिया लिख के यहाँ पर सर्च करना है। तो यहाँ पर जो मैं आपको पूरी वैकेंसीज दिखाऊंगा, फ्रेशर्स की भी और एक्सपीरियंस दोनों वैकेंसीज दिखा दूंगा। ठीक है, थंबनेल में तो मैंने फ्रेशर्स की शो किया था, तो काफ़ी एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी देखते हैं, तो आपको दिखा देता हूँ, ओवरव्यू दे दूंगा उसका, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों फर्स्ट जो वैकेंसी लगी है वो टेक्नोलॉजिस्ट की लगी है गियर्स में। ठीक है, तो आर एन डी के लिए वैकेंसी रहेगी, तो मैक्सिमम आपको जो मिनिमम आपको फोर ईयर्स एक्सपीरियंस चाहिए। सो दोस्तों स्पेशलिस्ट की यहाँ पर जो है वैकेंसी है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, ये हैदराबाद के लिए दोस्तों वैकेंसी रहेगी। जो ऊपर वाली थी वो कॉमटूर के लिए है और जो नीचे वाली है वो हैदराबाद के लिए है। सो दोस्तों आगे आ गया है सीनियर इंजीनियर। ठीक है, ये IT के लिए job है हैदराबाद के लिए। तो आगे आ गया फ्रेंड are N D में job है सीनियर इंजीनियर के लिए, हैदराबाद के लिए रहेगी। सो दोस्तों जो भी आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स हैं, अगर आप डिज़ाइन में आर एन डी में, तो ज़रूर इसके लिए अप्लाई कीजिए, ये बहुत ही बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है। सो दोस्तों हैदराबाद के लिए वैकेंसी रहेगी सीनियर इंजीनियर टेस्ट डेवलपर की। आगे आ गया फ्रेंड हमारा सीनियर इंजीनियर कैड क्रियो। ठीक है, तो ये भी जो वैकेंसी है यहाँ पर जो आपको मिनिमम एक्सपीरियंस फोर ईयर्स का यहाँ पर चाहिए। तो दोस्तों आगे आएंगे जो रहेगा हमारा engineer design standardisation at the rate Z F wind power. ठीक है, तो यहाँ पर फ्रेंड आप देख सकते हैं इसके लिए कॉमटूर के लिए वैकेंसी रहेगी। मैं आपको ये ओपन करके भी दिखाता हूँ यहाँ पर। तो फ्रेंड यहाँ पर आपको मैं जो बता रहा हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, इसकी जो डिस्क्रिप्शन है आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका पूरा मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं आपको यहाँ पर आप बता देता हूँ मिनिमम टू ईयर्स एक्सपीरियंस यहाँ पर चाहिए। ठीक है, तो एक्सपीरियंस अगर आपको है mechanical design in heavy industry, preferably wind industry में अगर आपको एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है इसका जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो भी आप यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, मिनिमम टू ईयर्स भी एक्सपीरियंस है तो काफ़ी कैंडिडेट्स आप तो अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बैक कर देता हूँ, जो Fresher की भी आपको वैकेंसी यहाँ पर दिखाऊंगा। सो दोस्तों यहाँ पर आप आगे देख सकते हैं डिज़ायर एनालिसिस की आगे वैकेंसी है, फिर है टेक्नोलॉजिस्ट विंड पावर में। ठीक है, तो आगे आ गया हमारा technical lead data analytics IT में। सो फिर आ गया हमारा एडास फंक्शन डेवलपर मेटलैब में सीनियर इंजीनियर कॉस्ट इंजीनियर यहाँ पर चाहिए। ठीक है, तो फ्रेंड ये फाइनेंस की job आ जाएगी, स्पेशलिस्ट IT की आ गई।
ठीक है, senior engineer R N D की एक और वैकेंसी है, तो अलग अलग वैकेंसी है, सभी के लिए आप अप्लाई कीजिए। ठीक है, सीनियर इंजीनियर सॉल्यूशन डिज़ाइन में, ठीक है फ्रेंड, जो भी अगर इसके लिए आप एलिजिबल हैं तो ये आप अप्लाई कीजिए। एज अ Fresher आप एक्सपीरियंस कैन जो है जॉब उसको अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो अगर आपके पास उतना एक्सपीरियंस है तो ही आप उसके लिए ज़रूर अप्लाई कीजिए। सो दोस्तों आगे भी आपको मैं इसके लिए बता रहा हूँ। तो आगे आप देख सकते हैं फंक्शनल सेफ्टी की है, टेक्निकल लीड की है आर एन डी में। ठीक है, आगे आप देख सकते हैं टेक्निकल लीड की काफ़ी यहाँ पर वैकेंसीज लगी हुई हैं। ठीक है, तो आपको मैं नेक्स्ट पेज पे लेके चलूँगा यहाँ पर। तो ये जैसे ही क्लिक कर दिया यहाँ पर, ठीक है, तो नेक्स्ट पेज पे आए तो टोटल थर्टी सेवन यहाँ पर jobs लगी हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक्निकल लीड की है, स्पेशलिस्ट सी प्लस प्लस है, जावा की वैकेंसी है, डेवऑप्स एक्सपर्ट की है, पाइथन की है। ठीक है, तो इससे रिलेटेड अगर कोई कैंडिडेट देख रहा है तो अप्लाई ज़रूर कर दे इसके लिए। तो दोस्तों ये जो है अभी आपको मैं दिखाने वाला हूँ, ये अभी अभी वैकेंसी आई है। ठीक है, इंजीनियर की वैकेंसी है, एंट्री लेवल यहाँ पर मांगा है आर एन डी के लिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पर इसको क्लिक कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंजीनियर की वैकेंसी है हैदराबाद के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर है Fresher कंपनी को कैंडिडेट चाहिए, इंजीनियर्स चाहिए। कंपनी ने ज़्यादा इसके बारे में डिस्क्रिप्शन नहीं दिया, बट यहाँ पर लिखा be a part of Z F team as a engineer apply now. So contact आप कर सकते हैं सतीश कुमार रेड्डी सती को, अगर कॉन्टैक्ट भी आप करना चाहते हैं तो ठीक है। तो आगे आपको आ जाएगी उसके बारे में डिटेल। तो आपने यहाँ पर अप्लाई नाउ पे क्लिक करना। जैसे आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड यहाँ पर, तो इनका पेज खुल जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आकर आपको अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट पे आपने, अगर आपने यहाँ पहले नहीं अप्लाई किया तो यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कीजिए, ठीक है। अपना ईमेल आईडी रीटाइप करना, ईमेल आईडी अपना चूज़ पासवर्ड कर देना, मिनिमम एट करेक्टर्स का होना चाहिए आपका, ठीक है। तो एक जो लेटर आपको अपर केस रखना पड़ेगा, एक लोअर केस। तो ये सारी डिटेल आपको दी है, वही पासवर्ड आपको रीटाइप करना है। अपना नेम डालना है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम डालना है, कंट्री ऑफ रेजिडेंट इंडिया कर देना है, ठीक है। So make my profile visible to आप ये कर देना है any Z F recruiter world wide, okay. तो हो सकता है अगर आपका यहाँ पर प्रोफाइल कोई बाहर जर्मनी में भी देखे तो इसी कंपनी में, तो वो एचआर आपको रिक्रूट करना चाहे तो रिक्रूट कर सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप क्रिएट अकाउंट करेंगे। क्रिएट अकाउंट करने के बाद आपका प्रोफाइल जो हो जाएगा, ईमेल आईडी और पासवर्ड को याद रखिए, अकाउंट को फिर लॉगिन कर सकते हैं आप। तो लॉगिन करके अपना सीवी अपलोड कीजिए। सो दोस्तों यहाँ पर जो मैं आपको बता दूँ, अच्छा अपना Cover Letter और रिज्यूमे डाली जो प्रोफेशनल हो, ठीक है। तो क्योंकि MNC कंपनी है तो यहाँ पर प्रोफेशनल सीवीज ही आपके होने चाहिए। सो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बार बैक करके भी बता देता हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फ्रेशर्स मांगे इस कंपनी के लिए। ठीक है, तो मैक्सिमम अगर आपके फोर ईयर्स का भी एक्सपीरियंस होता तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते थे। तो दोस्तों उसके नीचे जो वैकेंसीज है यहाँ पर और भी वैकेंसीज लगी हुई है। सीनियर इंजीनियर की है वैकेंसी, सॉल्यूशन आर्किटेक्ट की और सीनियर इंजीनियर अडेप्टिव ऑटोसार की है। सो दोस्तों इस वैकेंसी है जो इसको जो मैंने बताया आपको आर एन डी के लिए, तो इसको मिस मत करना। इसको एंट्री लेवल से लेके अगर फोर ईयर्स तक का भी एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि मल्टीपल ओपनिंग्स है इसके लिए। तो ज़रूर अप्लाई करना, इसके लिए मिस मत करना, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको यहाँ पर दिखाई गई जानकारी अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।